देखो, जब हमने आज़ादी मिली उस वक्त हमारे पास खाने के लिए अनाज नहीं था। आज हमारे पास इतना अनाज है कि हमारा पेट भर गया, हम दूसरों को भी दे सकते हैं। लेकिन इस अनाज के पैदा करने के पीछे जिस मिसमैनेजमेंट से हमने ये अनाज पैदा किया, उससे हमारा 72% परसेंट अंडरग्राउंड एक्यूफर ओवरड्राफ्ट हो गया। अनाज तो हमें मिल गया, वो जो पुराना फिक्स डिपॉजिट था ना, उस डिपॉजिट का अनाज है ये। ये हमारे आज के रिचार्ज का अनाज नहीं है, ये हमारी मॉडर्न इरिगेशन का अनाज नहीं है। आप नहीं कह सकते कि जो हमने आज़ादी के बाद इरिगेशन बनाया है उसमें से हम अनाज पैदा कर रहे हैं। नहीं, 80 परसेंट पानी, आपके राज्य का डेटा बोल रहा हूं, 80 परसेंट आपके राज्य में अंडरग्राउंड एक्यूफर से पानी निकाल के तब आपकी खेती हो रही है, गन्ने की भी। तो भाई यदि ऐसे खेती होगी, ऐसे ये फसल चक्र और वर्षा के चक्र के रिश्ते को तोड़ने का काम सबसे ज्यादा maharashtra में हुआ है। maharashtra में, मराठवाड़ा में गन्ने की खेती करना, ये जो भारत में फसल चक्र की समझ थी और फसल चक्र और वर्षा चक्र के साथ जो रिश्ता था, उस रिश्ते को तोड़ने का सबसे बड़ा काम maharashtra में शुरुआत हुई, फिर कर्नाटक में हुई। मैं आज कह सकता हूं राजस्थान में हम अभी भी थोड़ा बहुत बचाए हुए हैं हमारी फसल का चक्र। खासकर मैं जिस इलाके से आता हूं उस इलाके में फसल चक्र और वर्षा का चक्र दोनों को समझ के हम खेती करते हैं, इसलिए हमारे पास कम बारिश होने पे भी हम आत्महत्या नहीं करते। maharashtra में आत्महत्या इसलिए होती है कि यहाँ फसल चक्र और वर्षा के चक्र का रिश्ता जानबूझकर मॉडर्न बिजनेस ने बिजनेस ने और वो बिजनेस एग्री बिजनेस भी कह सकता हूं और वो कमर्शियल बिजनेस भी कह सकता हूं, जो दूसरे और बिजनेस हैं, उस बिजनेस के रिश्ते ने हमारी क्रॉप पैटर्न और रेन पैटर्न के रिश्ते को तोड़ा और उस रिश्ते के टूटने के कारण हम कर्जदार बने और कर्जदार बनकर हम बोरवेल लगाने लगे। बोरवेल में हमारा एक लाख कर्जा हो गया, वो एक लाख कर्जा कहां से देंगे? उसमें हमें आत्महत्या करना ही इलाज दिखता है।